राधे राधे, आ गए हैं हम kurti की cutting और stitching लेकर। जो हमने sharara तैयार किया था उसके लिए अब हम kurti की cutting stitching करेंगे। सबसे पहले मैंने डबल फोल्ड फैब्रिक लिया है और डबल फोल्ड को हम फोर फोल्ड करेंगे। फोर फोल्ड हमें 11 इंच चौड़ाई में करना है। ये मैंने जो चौड़ाई रखी है ये मैंने 11 इंच चौड़ाई में इसे फोर फोल्ड किया है। आप देख सकते हैं मैंने इसकी cutting कर लेनी है। अब मैंने इसे दोनों पार्टों को अलग अलग कर लेना है। आप इसकी लंबाई अपने हिसाब से रख सकते हैं। चौड़ाई इसकी 22 इंच है मेरी फिटिंग के हिसाब से। मैंने फ्रंट पार्ट पर पेपर पेस्टिंग चिपकानी है क्योंकि मुझे इस पर लेस डिटेलिंग करनी है, तो केवल फ्रंट पार्ट पर ही हम पेपर पेस्टिंग चिपकाएंगे, बैक पार्ट पर नहीं करनी है लेस डिटेलिंग, इसलिए हम बैक पार्ट पर नहीं करेंगे। ये आप देख सकते हैं मैंने फ्रंट पार्ट रख लिया है। इसके ऊपर हम बैक पार्ट को भी रख लेंगे क्योंकि हम मुड्ढे की cutting, जो हम बाजू के मुड्ढे की cutting करेंगे वो हम दोनों की एक साथ करेंगे। ये मैंने साढ़े छः इंच पर, ये सात इंच पर मैंने निशान लगाया है और इसे सीधा मिला के हम बाजू की जो गोलाई देते हैं उस तरीके से इसकी cutting कर देंगे। दोनों की cutting हमने एक साथ ही करी है। अब हम आगे के पार्ट में गहराई देंगे। आधे इंच की गहराई हमने आगे के पार्ट में दे दी है। अब हमें इसका जो फ्रंट पार्ट है उसका बीच में एक निशान लगाया और हमें डेढ़ डेढ़ इंच निशान, मतलब दूरी पर एक निशान लगाने हैं हमें। आप कंप्लीट देख लेंगे ये निशान मैंने कैसे लगाए हैं, तब आपको सही से समझ में आएगा कि ये निशान डेढ़ डेढ़ इंच दूरी पे ये निशान क्यों लगाए हैं। ये पूरी हमें लाइन में लेस डिटेलिंग करनी है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा भी दिया है कि ये पूरा कैसा बना है। तो ये लाइनिंग लेनी है मुझे, डेढ़ डेढ़ इंच पर ये लाइनिंग बनानी है हमें पूरे फैब्रिक पर। इसी तरीके से हम लाइनिंग बनाएंगे ताकि लेस लगाते समय हमारी इधर उधर ना हो, वो एकदम सीधी लेस लगे। आप बस इतना ध्यान रखें कि ये लेस डिटेलिंग जो मैंने करी है ये डेढ़ इंच की दूरी पर ये सारी लाइनें मैंने खींच ली हैं। अब हम बुकरम पर गले की cutting करेंगे। हमने गले की चौड़ाई चार इंच और लंबाई आप अपने हिसाब से जो गहराई लेनी है आपको आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। मैंने जो गहराई रखी है वो पहले पाँच रखी थी, फिर मेरे को लगा थी कम होगी तो मैंने साढ़े पाँच छः इंच के साढ़े पाँच इंच के करीब मैंने इसकी गहराई रखी थी, पर चौड़ाई मैंने चार इंच ही रखी है। अब ये ध्यान रखें दोनों आगे और पीछे दोनों गले की चौड़ाई मैंने चार इंच ही रखी है, दोनों की बराबर ही रखनी होती है, तो चौड़ाई मैंने चार इंच रखी है। गहराई आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। ये मैंने अभी फ्रंट गले की cutting करी है। अभी बैक गले की cutting, बैक की जो मैंने गहराई रखी है वो चार इंच रखी है और चौड़ाई भी मैंने चार इंच ही रखी है बैक की।
अब इसे फैब्रिक पर पेस्ट करने के लिए हमने दोनों के लिए फैब्रिक भी कट कर लिया। अब हमने ये अरेबिक पट्टी कट करी है बाजू के लिए, क्योंकि हम बिना बाजू का बनाने वाले हैं तो ये अरेबिक पट्टी कट हमने बाजू के लिए करी थी। बट मैंने लास्ट में बाजू लगा दी थी, वो बात एक अलग है, बट मैंने अरेबिक पट्टी बिना बाजू को बनाने के लिए ही कट करी थी। अभी ये लेस डिटेलिंग कैसे करनी है, ये मैंने अभी जो सबसे सेंटर की लाइन है उस पर अभी मैंने लेस नहीं लगाई है। सेंटर से जो साइड में लाइन है उससे मैंने लेस डिटेलिंग करनी स्टार्ट करी है। सबसे पहले मैंने ये लेस लगाई है। आप किसी भी तरीके की लेस चूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसी लेस चूज़ करें। आपको अगर ये अच्छी लगती है तो आप ऐसी भी लेस चूज़ कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है, ठीक है। अभी ये ध्यान रखें कि मैंने सेंटर में अभी कोई भी लेस नहीं लगाई है, मैंने सेंटर के साइड से लगाना स्टार्ट करा है। हमें एक करके यही लगानी है। मैंने यही लगाई है कि एक ऐसी, एक ऐसी, एक ऐसी, इस तरीके से लगा सकते हैं आप। आप देख सकते हैं मैंने कंप्लीट लगा लिया। बीच में भी मैंने जो प्लेन वाली लेस थी वो मैंने बीच में लगाई है। अब हम गले की stitching स्टार्ट करेंगे। गले की stitching कैसे करनी है, पहले मेरे को बुकरम को एक फैब्रिक पर पेस्ट कर लेना है। अगर आपकी पेस्टिंग जो जो बुकरम है वो चिपकने वाली है तो अब वो पहले ही पेस्ट हो जाता है, पर अगर आपकी चिपकने वाली बुकरम नहीं है तो पहले आपको बुकरम के ऊपर एक सिलाई चलानी पड़ती है। इस प्रकार से जो साइड में फैब्रिक है इस तरीके से मोड़ना होता है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद हम इसे जो भी हमारा फ्रंट पार्ट या बैक पार्ट है उस पर हम पे, पेस्ट करेंगे। ये फ्रंट पार्ट का गला था तो अभी हम इसको सेंटर में, बिल्कुल सेंटर में रख के अभी हम इसको पेस्ट करेंगे। अब लेस डिटेलिंग हमने गले पे कर दिया है। अब लेस डिटेलिंग करने के बाद हमें पीछे इसमें तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि लेस जब हम लगाएंगे तो सिलाई हमें इतनी चल जाएंगी कि हमें इस पे तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब फ्रंट पार्ट पे तो तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट हमें बैक पार्ट पे तुरपाई करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पर हम लेस डिटेलिंग नहीं करने वाले हैं। तो आप देख लें यहाँ पे कितनी मैंने लेस डिटेलिंग करी है। पहले मैंने एक येलो कलर की लेस लगाई है, फिर मैंने ये गोटा वाली डबल दो बार लगाई है।
फ्रंट की लेस हो चुकी है। अब मैंने बैक पार्ट पर गला स्टिच करेंगे। सबसे पहले हम बैक पार्ट के गले की जो गहराई है वो मैंने आप ध्यान रखें चार इंच ही रखी है, आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये आप ध्यान रखें। अब हम क्या करेंगे, इस पर संग की संग ही लेस लगा देंगे। ऐसा नहीं कि पहले एक सिलाई चलाएँ या फिर बाद में मैंने साथ के साथ इस पर लेस लगा दी है। बैक पार्ट पे हमें सिर्फ एक ही लेस लगानी है, हम आगे की तरह इस पर तीन चार लेस नहीं लगाएंगे, सिर्फ एक ही मैंने इस पर लेस लगाई है। अब दोनों पार्टों को जोड़ लेंगे इनके मुड्ढे। ये मैंने मुड्ढे की साइड से थोड़ा एक इंच दबा के सिलाई चलाई है, क्योंकि मेरे को था कि मेरे को ये बिना बाजू का ही बनाना है, तो पहले मैंने इस तरीके से सिलाई चलाई थी। वो बाजू आपकी चॉइस है, आप नाल भी लगाएं लगाएं ना लगाएं, वो आपकी चॉइस है। अरेबिक पट्टी को जोड़ना स्टार्ट किया है। ये मुझे बाजू पे लगानी है, जो मुड्ढे हैं उन्हें मोड़ने के लिए, क्योंकि हम बाजू नहीं लगाने वाले थे पहले, तो इसलिए मैंने ये मुड्ढे पे लगानी है। ये कट इसलिए लगाए जाते हैं ताकि जहाँ से ये गोलाई होती है वहाँ से मोड़ने में दिक्कत नहीं आती, मतलब सफाई से पीछे की तरफ ये मुड़ जाता है अगर ये कट लगाते हैं हम तो। अब हमें मुड्ढे पर भी लेस लगा लेनी है।
अब जिसको भी ये विदाउट स्लीव्स बनाना है तो ये कंप्लीट हो चुका है। अगर विदाउट स्लीव्स बनाना है, अब इसमें फिटिंग लगानी बाकी है। बट आपको अगर विदाउट स्लीव्स नहीं बनाना तो आप इसके बाद भी इसमें स्लीव्स अटैच कर सकते हैं। अगर आपको है कि नहीं, आपको ये विदाउट स्लीव्स नहीं बनाना तो आप इसके बाद इसमें अटैच कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैंने फिटिंग लगानी स्टार्ट करी है। आप अपनी फिटिंग के हिसाब से मैंने ऊपर से ये फिटिंग शायद अट्ठारह, साढ़े सत्रह, अठारह के करीब लगाई थी। ये मैंने जो निशान लगाए हैं, ये मैंने सात सात इंच पर निशान लगाए, सात इंच नीचे निशान लगाए हैं। बीच में ये निशान मैंने पंद्रह इंच निशान चौड़ाई जो लगाई है, मैंने पंद्रह इंच फिटिंग लगाई है। ये नीचे मैंने उन्नीस उन्नीस बीस इंच के करीब मैंने ये फिटिंग लगाई है। आप इस तरीके से इन्हें मिला देंगे। लंबाई मैंने इसकी twenty nine inch, thirty inch के करीब रखी है। मैंने लास्टली इसकी जो लंबाई रखी थी kurti की, वो ट्वेंटी नाइन इंच रखी थी। मुझे बाजू लगानी है तो मैंने बाजू में भी लेस अटैच करना स्टार्ट कर दिया है। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपको स्लीव्स नहीं भी लगानी है तो आप ऐसे ही रख सकते हैं। स्लीव्स लगानी है तो आप स्लीव्स लगा सकते हैं। मुझे स्लीव्स लगानी थी, मुझे मतलब ठीक है, अच्छा नहीं लगा था, मैंने पहन के देखा तो मुझे नहीं सही लगा, तो फिर मैंने स्लीव्स लगाई। दोनों स्लीव्स पे ऐसे ही लेस डिटेलिंग करी है मैंने, पूरी पे नहीं करनी है, बस इस जो नीचे नीचे एरिया आएगा उस पर ही मैंने लेस डिटेलिंग करी है। अब स्लीव्स, अब पहले ही हमारा वो बाजू नहीं लगाती, उस तरीके से अब कैसे अटैच होंगी ये आप देख लें। जैसे नॉर्मल बाजू अटैच होती है वैसे तो नहीं होंगी, अभी ऊपर से इस तरीके से रख के अटैच करनी पड़ेंगी हमें, अगर हम बाद में लगाते हैं। अगर पहले ही लगानी होती तो अलग तरीके से अटैच होती, बट अभी हमने लेस डिटेलिंग करने के बाद हमें ये अटैच करनी है तो इस तरीके से हमें अटैच करनी पड़ेंगी। अब चेस्ट फिटिंग हम सारी फिटिंग लगा चुके हैं। अब हमने स्लीव्स की फिटिंग पाँच इंच, ये हमें थोड़ा गोलाई से फिटिंग लगानी है। इससे क्या होता है कि फिटिंग बाजू में एकदम फिटिंग से आता है। अगर हम सीधी ऐसे लगा देते हैं तो वो फिटिंग से नहीं आता है।
जो भी एक्स्ट्रा नीचे लंबाई मैंने ज़्यादा रखी थी वो मैंने कट कर दी है, क्योंकि लंबाई मेरे को ये 29 इंच ही रखनी है kurti की लंबाई। अब मैंने साइड से चाकू को मोड़ना स्टार्ट करा है। हमें नीचे से भी हम मोड़ लेंगे। इस पर हम क्या है बाद में तुरपाई कर लेंगे, क्योंकि इतना चौड़ा ये हमने मोड़ लिया है, इस पर हम बाद में तुरपाई करेंगे। अब यहाँ पर भी हमें लेस लगानी है। साइड से लेस अटैच करनी स्टार्ट करिए, ये आप देख लें। आगे और पीछे दोनों पार्ट पर हम ये लेस अटैच करेंगे। दोनों पार्टों पर लेस लगाने के बाद हमारी stitching कंप्लीट हो चुकी है। अब आप पहले kurti का फाइनल लुक देखें और अगर आपको stitching ये अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो, kurti अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फाइनल लुक देख सकते हैं आपको ये कैसा लग रहा है, बहुत ही सुंदर लगने वाली है ये पहनकर। और हमें तुरपाई कहाँ कहाँ करनी है ये आप देख लें, नीचे और बैक पार्ट पर हम तो बैक गले पर हमें तुरपाई करनी है। राधे राधे, राधे कृष्ण।